सैमसन की कहानी बाइबिल के पुराने नियम, पुरानी वाचा की पुस्तक न्यायियों, जजेस में मिलती है। यह कहानी शक्ति, विश्वासघात और परमेश्वर की कृपा की है। यहाँ सैमसन की संक्षिप्त और सरल कहानी प्रस्तुत की गई है। प्राचीन इसराइल में इस्राएली लोग अक्सर अपने दुश्मनों, फिलिस्तीनियों के द्वारा सताए जाते थे। इस समय इस्राएली लोग परमेश्वर से दूर हो गए थे और फिलिस्तीनी लोग उन पर राज कर रहे थे। ऐसे समय में परमेश्वर ने एक नायक को भेजा, सैमसन। सैमसन का जन्म एक दैवीय वरदान के रूप में हुआ था। उसकी मां को स्वर्गदूत ने कहा कि सैमसन एक विशेष बच्चा होगा और उसे जीवन भर एक नाजरी नैजराइट के रूप में रहना होगा। इसका मतलब था कि सैमसन को कुछ विशेष नियमों का पालन करना था, जैसे कि उसके बाल कभी नहीं काटे जा सकते थे। उसकी शक्ति और ताकत उसके लंबे बालों में बसी थी और यह शक्ति परमेश्वर से मिली थी। सैमसन बड़ा होकर बेहद शक्तिशाली हो गया। वह अकेले ही फिलिस्तीनियों से लड़ सकता था। एक बार उसने एक शेर को अपने नंगे हाथों से मार दिया और एक बार तो उसने एक गधे की जबड़े की हड्डी से एक हजार फिलिस्तीनियों को हरा दिया। उसकी अविश्वसनीय शक्ति से इस्राएली लोग फिलिस्तीनियों से सुरक्षित थे। सैमसन के जीवन में दलीला नामक एक महिला आई, जिससे वह बहुत प्रेम करता था। लेकिन दलीला को फिलिस्तीनियों ने सैमसन की कमजोरी का पता लगाने के लिए रिश्वत दी। दलीला ने सैमसन से बार बार पूछा कि उसकी शक्ति का राज क्या है और आखिरकार सैमसन ने उसे बताया कि उसकी शक्ति उसके लंबे बालों में है। जब सैमसन सो गया तो दलीला ने उसके बाल काट दिए और उसकी शक्ति चली गई। बाल कटने के बाद फिलिस्तीनियों ने सैमसन को पकड़ लिया, उसकी आंखें निकाल दीं और उसे जेल में डाल दिया। लेकिन सैमसन ने परमेश्वर से अपनी शक्ति वापस देने की प्रार्थना की। एक दिन जब फिलिस्तीनियों ने सैमसन को उनके मंदिर में मनोरंजन के लिए बुलाया, सैमसन ने अंतिम प्रार्थना की और अपनी खोई हुई शक्ति वापस पाई। उसने मंदिर के दो बड़े स्तंभों को पकड़ा और पूरी ताकत से उन्हें हिलाया। मंदिर गिर गया और सैमसन ने अपने साथ हजारों फिलिस्तीनियों को भी मार दिया। यह उसका अंतिम बलिदान था। सैमसन की कहानी हमें यह सिखाती है कि परमेश्वर हमें अद्वितीय गुण और ताकतें देते हैं, लेकिन जब हम उन पर घमंड करते हैं या परमेश्वर से दूर हो जाते हैं तो हम उन्हें खो सकते हैं। लेकिन जब हम सच्चे मन से परमेश्वर से मदद मांगते हैं तो वह हमारी मदद करते हैं, भले ही हमने कितनी भी गलतियां की हों। यह कहानी बलिदान, विश्वासघात और परमेश्वर की दया का उदाहरण है और यह हमें सिखाती है कि जीवन में कभी भी हमें परमेश्वर पर से विश्वास नहीं खोना चाहिए।